Good morning all of you. तो आज है संडे की सुबह और मैं आ गई हूँ बच्चों के रूम में। मेरे घर में इसी रूम में अच्छी खासी धूप आती है, बाकी रूम में धूप आती है लेकिन इतनी नहीं आती है। सर्दियों में मुझे धूप सेकना बहुत ही पसंद है, आप सबको भी बहुत ही पसंद होगा। तो चलिए आज दिन की शुरुआत धूप सेकने से ही करते हैं। आज मैंने सोचा कि चलिए आज यहीं पे बैठ के धूप भी सेक लेते हैं, breakfast भी यहीं पे कर लेते हैं और breakfast बनाएंगे भी यहीं पे। तो इसकी तैयारी में मैं लग गई हूँ। बच्चे अभी सोए हुए हैं, मेरे हस्बैंड भी सोए हुए हैं। मेरी नींद जल्दी खुल गई थी। एक्चुअली एवरी संडे मेरे साथ यही होता है, मुझे मौका मिलता है शांति से सोने का, लेकिन पता नहीं मुझे संडे को ही क्यों नींद नहीं आती है। बाकी दिनों में मुझे इतनी नींद आती है, बच्चों को स्कूल में जाना होता है तो उठना ही पड़ता है, लेकिन संडे को बिल्कुल भी कुछ काम नहीं होता है, इतना शांति होती है, फिर भी मुझे पता नहीं क्यों नींद नहीं आती है। तो मैं उठ गई थी जल्दी जल्दी और ये सब सामान मैंने रेडी कर लिया है breakfast बनाने का। तो आज हम breakfast में बनाएंगे breadpakoda, लेकिन हेल्दी वाला। उसको हम फ्राई नहीं करेंगे, हम उसे शैलो फ्राई करेंगे और साथ में हम बनाएंगे besanchila, और वो भी थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सब कुछ सामान मैं लेके आ गई हूँ और ये मैंने ले लिया है एक्सटेंशन बोर्ड, क्योंकि इंडक्शन पे आज हम बनाएंगे तो हमें ये सब चाहिए। तो चलिए सब कुछ रेडी हो चुका है, कुछ बचा हुआ होगा तो अब बच्चे उठ गए हैं तो वो सब ले आएंगे। तो अभी मैंने स्टार्ट कर दी है मेरी तैयारी। तो आज हम वेजिटेबल breadpakoda बनाने वाले हैं, तो उसके लिए हमें चाहिए बहुत सारी सब्जियां। तो यहाँ पे मेरे पास फ्रिज में जो भी सब्जियां पड़ी थी वो मैं लेके आ गई हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास आप देख सकते हो कि थोड़ी सी पत्ता गोभी, छोटा सा गाजर का टुकड़ा और एक कैप्सिकम, बस इतना ही सामान था तो मैं ये लेके आ गई हूँ। अगर आपके पास ज़्यादा वेजिटेबल्स है तो आप वो भी डाल सकते हो, जो आपको पसंद हो वो वेजिटेबल यहाँ पे आप ले सकते हो। तो यहाँ पे सारी सब्जियों को मैंने अच्छे से बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। इनको हमें बाद में चॉपर में चॉप करना है, तो बहुत ही छोटा नहीं कट करेंगे तो चलेगा। तो चलिए कैप्सिकम और ये पत्ता गोभी है वो कट हो चुके हैं, गाजर को भी मैंने छील लिया है और अब इसे भी हम बड़े-बड़े टुकड़ों में कट कर लेंगे। सर्दियों में मार्केट में बहुत सारी सब्जियां मिलती हैं, तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियां खा लेनी चाहिए, क्योंकि बाकी सीज़न में इतनी सब्जियां मिलती नहीं है और अगर मिलेगी तो भी इतनी फ्रेश नहीं होगी। तो हमें ऐसी recipe बनानी चाहिए जिसमें ज़्यादा सब्जियों का यूज़ हो, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा सब्जियां खा सकें। तो आज हम कुछ ऐसी recipe बनाएंगे। तो सारे सब्जियों को मैंने बड़े-बड़े पीसेस में कट कर लिया है और डाल दिया है चॉपर में। सारी सब्जियों को हम साथ में ही चॉप कर लेंगे। यहाँ पे प्याज भी आ गए हैं, प्याज मैं भूल गई थी तो मेरे बच्चे लेके आ गए हैं।
और सारी सब्जियों को मैंने छोटे छोटे पीसेस में एकदम चॉप कर लिया है। एकदम बारीक चॉप कर लेना है हमें इसे, बहुत मोटा नहीं रखेंगे। ये देखिए सारी सब्ज़ी अच्छे से चॉप हो चुकी है। उसको निकाल लेंगे एक बर्तन में। यहाँ पे हम पहले से ही थोड़ा सा बड़ा बर्तन लेंगे क्योंकि चने का आटा आएगा अंदर और ये सब सारी सब्ज़ियाँ, तो इन सबको मिक्स करने में परेशानी ना हो, इसीलिए हम पहले से ही बड़ा बर्तन ले लेंगे। अब मैंने सारे प्याज को छील लिया है और उसे कट कर लिया है और उसे भी डाल दिया है चॉपर में। साथ में मैंने मिर्च भी डाल दी है। अब इन दोनों को भी हम एकदम बारीक चॉप कर लेंगे। मिर्च यहाँ पे मैंने मीडियम तीखी ली है, बहुत तीखी नहीं ली है, वरना ये जो बैटर है हमारा बहुत स्पाइसी हो जाएगा। बच्चे भी खाने वाले हैं तो मीडियम तीखा रखेंगे। और लास्ट में मैंने डाल दिया है इसके अंदर हरा हरा लहसुन, जो मेरे पास पहले से ही पड़ा था चॉप किया हुआ। अब इसके अंदर डालेंगे चने का आटा। तो यहाँ पे चने का आटा आपको जितनी क्वांटिटी में चाहिए, जितना क्वांटिटी में आपको बनाना है उतना आप ले सकते हो। सब्जियों का कुछ मेज़रमेंट नहीं है, उस कम ज़्यादा होगी तो चलेगा, लेकिन आटा थोड़ा सा ज़्यादा लेना है सब्जियों के कंपैरिजन में, खाली इतना ध्यान हमें रखना है। अब इसके अंदर मैंने बेसिक मसाले कर दिए हैं, नमक, हल्दी और धनिया जीरा पाउडर, और डाला है दही। दही डालने से ये जो बैटर है बहुत ही बढ़िया बनेगा, एकदम फ्लफ़ी बनेगा और ये जो हमारे breadpakoda और जो besanchila है उसका टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा और एकदम सॉफ्ट बनेंगे। तो दही तो ज़रूर डालें, अगर आपके पास छाछ है तो वो भी आप डाल सकते हो। दही डाल के मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम बैटर रेडी कर देंगे। यहाँ पे मुझे थोड़ी सब्जियाँ ज़्यादा लग रही थी तो थोड़ा सा चने का आटा और डाला है और थोड़े से मसाले फिर से किए हैं, हल्दी नमक फिर से डाल दिया है। बैटर हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। तो लास्ट में डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। आप इसमें हरी वाली मेथी जो ताज़ी आती है भाजी, वो भी डाल सकते हो। और इसके अंदर मैंने डाल दिया है दो चुटकी भर के बेकिंग सोडा और उसके ऊपर नींबू निचोड़ देंगे चार से पाँच बूंद, ताकि ये जो सोडा है वो एक्टिवेट हो जाए और हमारा जो बैटर है वो बहुत ही फ्लफ़ी बने। तो चलिए अभी मैंने इंडक्शन ऑन कर दिया है, उसके ऊपर रख दिया है एक नॉनस्टिक पैन। पैन के अंदर डाल दिया है थोड़ा सा ऑयल। अब ले लेंगे ब्रेड और ये जो बैटर है उसके अंदर ब्रेड को कोट करके डाल देंगे पैन के अंदर। अगर आपको इससे भी ज़्यादा हेल्दी चाहिए तो आप ब्राउन ब्रेड का भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। मैंने वाइट वाली ब्रेड ली है और दोनों तरफ से इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेना है। यहाँ पे जो फ्लेम है, टेम्परेचर है इंडक्शन का, वो हम मीडियम रखेंगे, बहुत हाई नहीं रखेंगे, वरना जो बेसन है वो जल जाएगा तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो ये देखिए दो ब्रेड रेडी हो चुकी है। तो ये breadpakoda हमारे एकदम रेडी है। टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगता है और हेल्दी तो है ही। तो चलिए अब बना लेते हैं एक besanchila। तो फिर से थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है और ये जो बैटर हमने बनाया था वही इसके अंदर डाल देंगे। फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। दो से तीन चम्मच भर के मैंने इसके अंदर बैटर डाल दिया है और उसे फैला लिया है।
बैटर ज़्यादा नहीं फैलाएँगे, ज़्यादा फैला लेंगे तो उसे पलटने में थोड़ी सी परेशानी होगी। दिखने में अच्छा लगे इसीलिए मैंने ऊपर से डाल दिए थोड़े से तिल और ये चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स मेरे हस्बैंड के लिए मैंने डाले हैं क्योंकि उन्हें तीखा ज़्यादा पसंद है। मेरे बच्चे नहीं खाते, इसीलिए मैंने इसके अंदर हरी मिर्च कम डाली थी और इनको तीखा पसंद है तो मैंने ऊपर से थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल दिए। देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में थोड़ी सी तिखास भी आ जाएगी। तो इसको भी दोनों तरफ से पलट के हम सेक लेंगे। तो ये देखिए हमारा हेल्दी breakfast एकदम रेडी है। धूप में बैठ के मुझे तो इतना मज़ा आ रहा था कि पूरा दिन यहीं पे बैठी रहूँ, लेकिन धूप पूरा दिन नहीं आएगी, दो घंटे ही आएगी। तो चलिए breakfast रेडी हो चुका है। बच्चे और मेरे हस्बैंड बैठ गए हैं अपना अपना डीप ले गए। कोई शेजवान चटनी के साथ खा रहा है तो कोई केचप के साथ। इसके साथ धनिया पुदीने की चटनी भी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन घर में मैंने आपको बताया उतना ही वेजिटेबल था, धनिया पुदीना कुछ भी नहीं था, तो आज हमें इसी से ही काम चलाना पड़ा। लेकिन अगर आप बना रहे हो तो इसके साथ धनिया पुदीने की चटनी ज़रूर बनाएं, क्योंकि धनिया पुदीने की चटनी इसके साथ बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए सब बन गया है, सबको मैंने खिला लिया है और अब इसके ऊपर चढ़ा देते हैं चाय। चाय के बिना मेरा दिन शुरू नहीं होता है, तो चाय तो मुझे पहले चाहिए। तो चाय का सब कुछ सामान मैं रेडी करके लेके आई थी, दूध, चाय पत्ती, चाय का मसाला, इलायची सब मैंने डाल दिया था पहले से ही। तो उस चाय को मैंने उबलने के लिए रख दिया था। एक उबल आया, फिर उसके अंदर मैंने डाल दिया अदरक। अदरक पहले से ही डालेंगे तो चाय फट जाएगी, इसीलिए अदरक हमें लास्ट में ही डालनी चाहिए। दो से तीन उबाल आ चुके हैं, चाय अच्छे से पक गई है। अब इसके अंदर डाल देंगे गुड़। हम गुड़ की चाय पीते हैं तो गुड़ मैं लास्ट में डालती हूँ। गुड़ को भी पहले डालेंगे तभी भी चाय फट सकती है। गुड़ डालने के बाद एक दो उबाल लाएंगे ताकि गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। गुड़ डालने के बाद उसे ज़्यादा नहीं उबालना है, ज़्यादा उबालेंगे तभी भी हमारी चाय फट सकती है। तो ये देखिए चाय हमारी एकदम रेडी है। सबको अच्छे से खिला पिला लिया है, तो अब मेरी बारी है, तो अब मैं अपनी तैयारी कर लूँगी। तो चाय तो बना के मैंने दे दी मेरे हस्बैंड को, और अब मैं अपने लिए ब्रेड सेक लेती हूँ, क्योंकि मुझे इस तरह ऑयल में सिकी हुई ब्रेड बहुत ही पसंद है, थोड़ी सी क्रिस्पी और थोड़ी सी सॉफ्ट। तो ऐसी वाली ब्रेड के साथ चाय बहुत ही अच्छी लगती है। तो मैंने मेरे लिए दो ब्रेड सेक ली है, एक besanchila पड़ा हुआ है। तो चलिए अब मैं भी चाय पी लेती हूँ। यहाँ पे मैं आ गई हूँ बालकनी में सब कुछ लेके। बालकनी थोड़ी सी छोटी है लेकिन चलता है, धूप आ रही है तो मुझे तो यहाँ पे बैठना बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं तो हर रोज़ यहाँ पे आके ही चाय पीती हूँ। तो चलिए अब मैं भी चाय और नाश्ता कर लेती हूँ। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।